हेलो एवरीवन, आज है 19 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, जिसको हम BHEL के नाम से भी जानते हैं। 87 रुपीस का शेयर है, लगातार तेजी दिखा रहा है और काफ़ी अच्छे प्राइस पे ये अभी ट्रेड कर रहा है। पिछले कुछ दिनों में आग ज़रूर उगली है और पैसा डबल भी किया है इसने। बातचीत करेंगे उसके बारे में कि भैया यहाँ से और पोटेंशियल है कि नहीं, या फिर एक रेजिस्टेंस भी है अभी इसी के आसपास, तो उसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Bharat heavy electricals limited 87 rupees का शेयर एक महीने में अगर आप देखोगे तो 10% की तेज़ी, बेहतरीन रफ्तार दिखाई है। देखो बीच बीच में करेक्शन बने हैं, आप देखो यहाँ पर गिर रहा था, तेज़ी दिखाई, फिर वापस गिर गया, फिर तेज़ी दिखाई, फिर वापस गिर गया, फिर तेज़ी दिखाई। अगर हम पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो 107% का ग्रोथ है, पैसा डबल करके दिया है इसने। शेयर देखा जाए तो ट्रेड करा था 42 रुपीस पर, वहां से ये 90 पे गया और लगातार अंधाधुंध रफ्तार इसने पकड़ी थी। उसके बाद लंबे समय तक इसने कंसोलिडेट भी किया था, वापस गिरकर ये 67 पर आया था, वापस इसने बड़ी रफ्तार पकड़ी है, वापस 90 के करीब जा रहा है जहां से ये इससे पहले गिरा था। तो एक शॉर्ट रेजिस्टेंस मुझे लग रहा है कि नब्बे रुपए के आसपास है। जब तक उस लेवल को सक्सेसफुली ब्रीच नहीं करता, तोड़ता नहीं है, तब तक शायद यहाँ पर इन्वेस्ट करना थोड़ा सा रिस्की ज़रूर हो सकता है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, कई सारे मेरे वीडियोस थे, जब भी शेयर आपको पचास रुपए के नीचे ट्रेड करा तो मैंने कई सारे वीडियोस में कहा था कि भैया खरीदारी करने के अच्छे मौके हैं। देखो कंपनी बहुत अच्छी है, ठीक है, BHEL अच्छी कंपनी है, लेकिन कहाँ पे एंट्री करनी है वो हमेशा याद रखिए। ऐसी कंपनी जब सस्ते दाम पे मिल रही हो तब एंट्री करनी चाहिए, लगाना चाहिए वहाँ पर, लेकिन जब वो महंगे हो जाए ना तब एग्जिट करना या फिर दूर रहना भी आना चाहिए, भले ही चाहे कितनी भी न्यूज़ खबरें आप क्यों ना सुन रहे हो उसके बारे में। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए BHEL को लेकर तो पिछले पाँच साल का भी अगर आप ग्राफ देखो तो सोलह परसेंट का ग्रोथ है। बड़ी गिरावट लंबे समय से आई थी, बाद में बड़ी रफ्तार भी बनी। इससे पहले भी अगर आप देखो सेवेंटी सिक्स पे गया, वापस गिर गया था ये, वापस नब्बे पे गया, वापस गिरा, वापस अभी तेज़ी देखने को मिल रही है, वापस नब्बे पर जाने की ही कोशिश कर रहा है। कंपनी के वॉल्यूम्स भी बहुत बढ़िया देखने को मिल रहे हैं, चार करोड़ अस्सी लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते नजर आए। आज दिन में काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे थे। इतना ही नहीं, अगर हम बात करने जाए BHEL को लेकर तो देखो टर्न अराउंड तो ज़रूर आया है, लेकिन according to money control user बारह परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ, अट्ठासी परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी के नंबर्स अगर हम देखें तो डेफिनेटली इंप्रूवमेंट है पिछले दो फाइनेंशियल ईयर में। अगर आप देखो पहले डिक्लाइन थे 2019 में, अगर हम देखें फाइनेंशियल ईयर 2019 में तो तीस हज़ार करोड़ के रेवेन्यू थे, घट के 21 पर आए, घट के 17 पर आए, लेकिन बाद में 22 और 23 में इंक्रीज आया इक्कीस हज़ार करोड़ और तेईस हज़ार करोड़। और देखो इंडिया जो है ना वो भी मैन्युफैक्चर की तरफ धीरे धीरे बहुत तेज़ी से आगे बढ़ भी रहा है और बढ़ेगा भी। जहाँ तक प्रॉफिट्स की अगर हम बात करें तो देखिए लॉस थे 2020 और 21 में, लॉस थे, लेकिन 22 और 23 में प्रॉफिट आया और अच्छा प्रॉफिट आया। पहले तीन सौ पचानवे करोड़ प्रॉफिट, बाद में 421 करोड़ प्रॉफिट। और देखो 2023 के नंबर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए हैं क्योंकि यहाँ पर आप देखो पिछले कुछ क्वार्टर में रेवेन्यू में बड़ी तेज़ी है। लास्ट क्वार्टर में 8,227 करोड़ का रेवेन्यू था। अभी देखना होगा कि जून में क्या आता है, क्योंकि इससे पहले भी आप देखो तो मार्च में 8,000 करोड़ थे, बाद में घट के 4,672 पर भी आ गया था ये जून में। सेम चीज़ प्रॉफिट को लेकर अगर हम कहें तो यार पिछले 2022 फाइनेंशियल ईयर के जो मार्च था वहाँ पर 912 करोड़ का प्रॉफिट था, जो कि इस बार 611 करोड़ रहा है, जो कि अच्छा तो है, लेकिन उसके बाद जून में कुछ था नहीं। तो यहाँ पर यह है कि क्या इस बार भी जून क्वार्टर धोखा देगा, वो देखना रहेगा कि इस बार भी जून क्वार्टर के नंबर्स कैसे आते हैं, क्योंकि पिछली बार तो बहुत ज़्यादा ख़राब आए थे। इस बार के जून क्वार्टर से उम्मीदें हैं ज़रूर, और अगर नंबर्स अच्छे आते हैं तो मैं मानता हूं कि तेज़ी जो है वो बरकरार रहेगी, लेकिन नंबर्स अगर अच्छे नहीं आते हैं तो हमें भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स में ये चीज़ देखने को मिली है कि जब भी नंबर्स ख़राब आए हैं हमें उसके बाद 25 से 35% का करेक्शन देखने को मिला है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो 63 का पी है, देखो आप इसको सस्ता नहीं कह सकते हो, 63 का पी रेशो है, सेक्टर पी 40 का है, महंगा तो है ये, और इसीलिए सिर्फ 19% एनालिस्ट ही है जो खरीदारी करने की बात कर रहे हैं। जहाँ तक हम बात करें शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में जो प्रमोटर के पास है वो 63.17% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है, यहाँ पर सरकार है। 4.02% किनके पास है? म्यूचुअल फंड के पास है। डोमेस्टिक के पास भी अच्छी क्वांटिटी है 11.48%, एफ I S के पास 8.58% की होल्डिंग है, मतलब बड़े बड़े फंड हाउस अच्छी खासी क्वांटिटी में शेयर्स लेकर बैठे हुए हैं। रिटेल्स और अदर्स की मिलाकर क्वांटिटी बनती है 12.75%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 10.17% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल कंपनी देखें तो अच्छी कंपनी है, सरकारी कंपनी है, और आने वाले दौर में जैसे कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग में गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है और बहुत सारी कंपनियां जो है वो अच्छा करेगी, और ऐसे में BHEL भी बहुत अच्छा कर सकती है आने वाले दौर में। कई सारे बड़े प्रोजेक्ट ये कंपनी हैंडल करती है, चाहे वो रेलवे से जुड़े हुए हो, चाहे वो पावर से जुड़े हुए हो, या फिर चाहे वो डिफेंस से भी जुड़े हुए क्यों ना हो। कई सारे बड़े प्रोजेक्ट ये कंपनी हैंडल कर रही है और आगे भी यहाँ पर जो बजट है वो गवर्नमेंट बढ़ाती रहेगी और इनको अच्छे खासे जो प्रोजेक्ट है वो मिलते रहेंगे। ओवरऑल BHEL मेरे हिसाब से कोई ख़राब कंपनी नहीं है, अच्छी कंपनी है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि अगर आप इसका पी रेशो देखेंगे तो महंगा तो नज़र आ रहा है, इसका पी रेशो महंगा है यहाँ से। और जहाँ तक अगर हम बात करी जाए इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स के, तो देख भाई तो लास्ट बार जून में काफ़ी ख़राब नतीजे आए थे। इस बार देखना होगा कि जून वो, वो चीज़ रिपीट करती है या वहाँ से एक अच्छी रफ्तार अभी इस बार देखने को मिलती है कि नहीं। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि इनका रेजिस्टेंस देखो, एक रेजिस्टेंस है नब्बे रुपये के आसपास, पचासी से नब्बे का जो रेंज है एक रेजिस्टेंस वाला रेंज है, वहाँ से गिरावट पहले देखने को मिली है। तो जब तक वो लेवल सक्सेसफुली ये ब्रीच नहीं कर जाते हैं तब तक के लिए फ्रेश बाइंग करने की मेरी सलाह नहीं होगी। मुझे लगता है कि अभी वेट एंड वॉच ही करना सही रहेगा। और देखो बाज़ार भी अगर आप देखो ना तो भैया ऑल टाइम हाई के आसपास बैठा हुआ है, ठीक है। तो मैं अभी भी मान रहा हूँ कि देखो लॉन्ग टर्म में अभी भी मैं कहता हूँ कि तेज़ी है, ठीक है, मार्केट को जाना है ऊपर, ठीक है, लेकिन बीच बीच में झटके लगेंगे और जब वो झटके लगते हैं तब खरीदारी के मौके बनते हैं। तो यहाँ पर अभी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स को लेकर मुझे लगता है कि शायद थोड़े से झटके यहाँ पर लग सकते हैं और यही वजह है कि मैं अभी कहूँगा कि अभी बस वेट एंड वॉच, जल्दबाजी मत करिए यहाँ पर खरीदारी को लेकर। कंपनी अच्छी है नो डाउट यहाँ पर, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि रेजिस्टेंस है और ऑलरेडी इसका पी रेशियो भी देखिए तो थोड़ा सा महंगा हो चुका है और जून क्वार्टर के नतीजे भी अभी तक आने बाकी, हालांकि अभी तक जून महीना ख़त्म हो जाए उसके बाद आन नंबर्स तो आने में भी अभी डेढ़ महीना और लगेगा, लेकिन उतनी ज़्यादा मेरी पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन नहीं है नंबर्स से, खास करके जून क्वार्टर के। तो यही वजह है कि मैं अभी उतना जल्दी यहाँ पर एक्सपेरिमेंट नहीं करूँगा। हाँ, अगर यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर जाता है और, और अगर आपके पास है तो प्रॉफिट टेकिंग के मौके यहाँ पर बन सकते हैं, लेकिन फ्रेश बाइंग के मुझे लगता है कि थोड़ा सा वेट करना चाहिए। बस वेट एंड वॉच, सिंपल सी मेरी बात है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा कौन सी सरकारी कंपनी आपको अच्छी लगती है या फिर आपका निवेश है वो भी अगर आप चाहें तो मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.